Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज की क्लास में हम baby diaper बनाना सीखेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो baby diaper बनाने के लिए ये मैंने कपड़ा लिया है। ये हमारा चार पीस है कपड़े के। इस तरह से चार पीस लेंगे हम। ये कपड़ा मेजरमेंट में यहाँ से बारह इंच है और इस तरफ से हमारा ये आठ इंच है। इस कपड़े को हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है। ये हमारे कपड़े की फोल्डेड साइड है। इस साइड से हमें दो इंच पे निशान लगाना है। ये दूसरा कॉर्नर है, यहाँ से हमें साढ़े चार इंच पे निशान लगाना है, फोर एंड हाफ इंच। ये निशान है, इसे हमें सीधा यहाँ तक पाँच इंच लेना है। यहाँ से ऐसे पाँच इंच पे निशान लगाएंगे। ये निशान और ये निशान दोनों को ऐसे मिला देंगे। ये मिला दिया। अब यहाँ से थोड़ा सा हमें ऐसे राउंड में लेना है। इसके बाद आधा इंच हम यहाँ से लेंगे। ये भी हम इस तरह से राउंड में यहाँ से यहाँ तक मिला देंगे। ये हमारा पैटर्न बन गया है। इसी तरह से हम कट कर लेंगे। ये कटिंग हो गई हमारी। ये हमारा इस तरह से कट करके ऐसा शेप में आ गया है। इसके बाद हम दो पीस अलग कर लेंगे। दो हमारे ऐसे रहेंगे इस तरह से। इसके बाद ये हमारा एक और कपड़ा लेंगे, जैसे पुराना भी हम बेडशीट का भी ले सकते हैं या कोई हमारे पास हैंकरचीफ है, रुमाल वगैरह है, वो भी हम ले सकते हैं। ये मैंने यहाँ से दस इंच लिया है और यहाँ से हमारा ये बारह इंच है। अब इस कपड़े को हम तीन फोल्ड करेंगे। जैसे ये हमारा फर्स्ट फोल्ड इस तरह से आएगा और ये हमारा इस तरह से आ गया। ये हमारे तीन फोल्ड हो गए हैं। ये तीन फोल्ड मैंने कर दिए हैं। तीन फोल्ड होने के बाद ये हमारा साढ़े तीन इंच रहना चाहिए यहाँ से। ये हमारा रेडी हो गया है। इसके अंदर हमें इस तरह से लगाना है यहाँ पर। तो इसका हम यहाँ पे सेंटर पहले ले लेंगे। ये सेंटर लाइन लग गई है। अब ये कपड़ा है, इसे भी हम सेंटर से इस तरह दोनों साइड से बराबर रखना है। इतना कपड़ा हमारा इधर रहना चाहिए और इतना हमारा इधर रहना चाहिए। और ये साइडों में भी हमारा आधा आधा इंच रहना चाहिए क्योंकि हमारी सिलाई आएगी यहाँ से। ये कपड़ा सेट हो गया। यहाँ पे हम पिन लगा लेंगे जिससे कि हमारा कपड़ा हिलेगा नहीं जब हम सिलाई लगाएंगे। पिन लगाने के बाद यहाँ से हमें सिलाई लगानी है। यहाँ से पूरे चारों कॉर्नर को हमें इसके साथ अटैच करना है कपड़े को, इस कपड़े के साथ। तो सिलाई लगाते हैं। ये कपड़ा मैंने अटैच कर दिया। यहाँ पे चाहे तो हम प्लास्टिक भी इतना डाल सकते हैं नीचे, जिससे कि जो हम जैसे बेबी का गीला हो जाता है तो बाहर नहीं निकलेगा। अब ये पीस है, हम इस तरह से ऐसे रखेंगे और ये दो पीस है हमारे, इनको इसके ऊपर ऐसे रखेंगे एकदम बराबर करके।
ये पीस दोनों बराबर करके ऐसे रख दिए हैं। अब यहाँ से लेके सिलाई लगानी है हमें, ये यहाँ तक। ये सिलाई मैंने लगा दी है, पूरे में हमारी लग गई है सिलाई। इसके बाद ये हमारा जैसे कर्व में है प्लेस, तो यहाँ से हमें कट करना है, सिलाई के पास से काटना है, सिलाई नहीं काटनी। ये हम जब सीधा करेंगे इसको तो ये हमारी जो सिलाइयाँ एकदम बराबर बैठेंगी। तो यहाँ पे भी ये जो भी राउंड आया है यहाँ पे कट करते हैं। ये कट मैंने लगा दिए दोनों साइड में। अब ये हमारा जैसे ओपन स्पेस है, यहाँ से हम सीधा करेंगे। डायपर को मैंने सीधा कर दिया है। इसके बाद हम एक पट्टी ऐसी लेंगे, ये हमारी नाइन इंच है और यहाँ से वन एंड हाफ इंच है चौड़े में। इस स्ट्रिप्स को मैं इस तरह से फोल्ड करेंगे, यहाँ पे आयरन करके भी हम फोल्ड कर सकते हैं और इस साइड से भी फोल्ड करेंगे। और ये दोनों फोल्ड हैं, फिर से एक फोल्ड करके यहाँ पे सिलाई लगाते हैं। ये सिलाई मैंने लगा दी है, इस तरह से रेडी हो गई हमारी ये स्ट्रिप्स। अब यहाँ से हमें ये टू एंड हाफ इंच पे कट करनी है दो स्ट्रिप्स। इस तरह से दो लूप बनाएंगे हम। ये मैंने दो काट ली। इसके बाद हम कैसे लगाएंगे, जैसे ये हमारी सिलाई की साइड इस साइड आएगी, अंदर की साइड, तो ये बाहर की साइड हमारा इस तरह से ये आएगा। तो ये लूप हमारी यहाँ पे लगेंगी दो, तो एकदम बराबर रख के हमें यहाँ पे निशान लगाना है। जैसे इस तरह से मैंने रखी है तो यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे। ये निशान लग गए। अब ये पट ये हमारी स्ट्रिप्स है, इसे हम इस तरह से आधा इंच तक फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पे ऐसे लगाएंगे। यहाँ मैं पिन लगाती हूँ। ये दूसरी साइड है, इसे भी हम आधा इंच ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये मैंने फोल्ड करके ऐसे पिन लगा दी है। अब यहाँ पे हमें ये फोल्ड है, यहाँ पे डबल डबल सिलाई लगा लेनी है। ये सिलाई मैंने लगा दी है। इस तरह से हम दो या तीन सिलाइयाँ लगा लेंगे, पक्का हो जाएगा हमारा। इसके बाद ये साइड है हमारी, तो यहाँ भी एक हमारी पट्टी लगेगी। जैसे ये स्ट्रिप्स ली है मैंने, ये हमारी डबल में है, दस ग्यारह इंच है हमारी, तो सिंगल करके हमारी इक्कीस बाईस इंच हो जाएगी। तो ये हमारा जैसे इसका सेंटर है और ये हमारे नेपी का सेंटर है। यहाँ पे ये दोनों का सेंटर है, इस तरह से मिला दिया है। ये लंबी स्ट्रिप्स ली है क्योंकि बांधने का भी हमारा इसी में आएगा, इसलिए लंबी स्ट्रिप्स ली है। जैसे इस तरह से लगा दिया मैंने, ये सेंटर से सेंटर मिला दिया, यहाँ से हम सिलाई लगा लेंगे। ये सिलाई मैंने लगा दी यहाँ तक। अब ये स्ट्रिप्स जैसे यहाँ से हमारी दो इंच है चौड़े में। इसके बाद इस स्ट्रिप्स को हम इस तरह से ऐसे कर लेंगे फोल्ड, आयरन भी कर सकते हैं।
ये कपड़ा है, इस तरह से मैंने फोल्ड कर दिया जितना हमारा सिलाई में आया है। इसके बाद ये साइड है, यहाँ का कपड़ा भी हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे आयरन भी कर सकते हैं, हाथ से भी हमारा हो जाएगा। इसके बाद यहाँ से हमें फिर से फोल्ड करना है, ऐसे फोल्ड करते जाएंगे और यहाँ पे सिलाई लगाते जाएंगे। अगर हमारे से ऐसे नहीं होता डायरेक्ट तो हम यहाँ पे पिन भी लगा सकते हैं। उसके बाद हम सिलाई करेंगे। तो यहाँ से सिलाई करेंगे यहाँ तक। ये सिलाई लगा के ये मैंने स्ट्रिप्स लगा दी है यहाँ पर। ये हमारी दोनों साइड से एक जैसी आती है। अब ये डायपर हमारा बनके रेडी है। जैसे इस तरह से हमारा आएगा, ये सिलाई वाली साइड है ऐसे आएगी अंदर और ये लूप वाले ऐसे आएंगे। और यहाँ से हम ऐसे बेबी को पहनाना है, जब भी इस तरह पहना के ये दोनों साइड में पहना के यहाँ पे नोट लगा देंगे। तो इस तरह से ये हम बेबी का डायपर बनाएंगे। ये साइज जैसे हमारा एक महीने से लेके छः सात महीने तक के बेबी के लिए आराम से आ जाएगा। इससे बड़ा बनाना है तो थोड़ा बड़ा साइज ले लें, एक एक इंच बढ़ा लें। छोटा बनाना है तो एक एक इंच कम कर लें। फ्रेंड्स, baby diaper हमारा बनके रेडी है। वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नहीं है तो बेल बटन भी दबा लें, जिससे कि मेरे अगले आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल जाएंगे। इंस्टाग्राम पे भी आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।